स्वागत है आप सभी का MTV NEWS INDIA की एक नई वीडियो में। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल। वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएँ, जिससे कि हम आपको डेली अपडेट करा सकें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, पास आए बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं। देश के कई राज्यों में आज भी तेज हवा के साथ होगी बारिश और ओलावृष्टि, ऑरेंज अलर्ट जारी। आपको बता दें, मौसम में अचानक बदलाव देखने को मिला है। मौसम विभाग की जानकारी के मुताबिक काली घटाएं छा गईं और तेज हवा के साथ बारिश होने लगी। कई जगह ओले भी गिरे, जिससे तापमान में भी 10 से 13 डिग्री की गिरावट आ गई। मौसम विभाग के पूर्वानुमान में इस स्थिति की कोई संभावना नहीं जताई गई थी। हालांकि कहीं-कहीं हल्की वर्षा होने की बात जरूर कही गई थी। आज भी मौसम विभाग ने तेज हवा के साथ बारिश और ओलावृष्टि होने की संभावना व्यक्त की है। स्काईमेट वेदर के मुताबिक मौसम में बदलाव की वजह से एक के बाद एक सक्रिय हो रहे पश्चिमी विक्षोभ और अन्य मौसमी गतिविधियां हैं। ये दौर अप्रैल के दूसरे सप्ताह तक जारी रह सकता है। आज भी बादल छाए रहेंगे। 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के साथ बारिश हो सकती है। कहीं-कहीं ओले भी पड़ सकते हैं। बिहार के मौसम में बीते कुछ दिनों से लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। कभी मौसम गर्म हो रहा है तो कभी मौसम विभाग की ओर से अलर्ट जारी किया जा रहा है। लगातार बीते 4 दिनों से सूबे के तापमान में लगातार हो रही बढ़ोतरी के बाद लोगों को कल से राहत मिली है। मौसम विभाग ने कल हल्की बारिश का पूर्वानुमान जारी किया था। 12 जिलों में बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग द्वारा दक्षिण मध्य और दक्षिण पश्चिमी बिहार के 12 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी कर रखा है। इन जिलों में राजधानी पटना समेत भागलपुर, जमुई, लखीसराय, बांका, मुंगेर, बेगूसराय, शेखपुरा, नालंदा, जहानाबाद और नवादा शामिल है। इन दिनों 30 से 40 किलोमीटर तक लगातार हल्की बारिश होने की संभावना है। हल्की बारिश के साथ साथ बादल गर्जन और बिजली चमकने की भी संभावना जताई थी। वहीं इसके साथ साथ पूरे प्रदेश में 50 से 70 किलोमीटर की प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चलने की भी उम्मीद है। तापमान में आंशिक कमी महसूस की जाएगी। झारखंड में मौसम ने बदली करवट। 3 अप्रैल तक राज्य भर में बारिश का अलर्ट। झारखंड के मौसम में फिर परिवर्तन देखने को मिल रहा है। राज्य के कई जिलों में शुक्रवार को मेघ गर्जन और वज्रपात की आशंका जताई गई है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने राज्य में येलो अलर्ट जारी किया है। यहाँ तेज हवाओं के साथ बारिश की संभावना है। राजधानी रांची में मौसम के पूर्वानुमान के अनुसार बारिश हुई। बारिश काफी तेज हुई, इसके बाद धूप निकल गई। हल्की बारिश ने ही मौसम में परिवर्तन ला दिया है। मौसम विभाग ने राज्य के कुछ जिलों में अगले 2 से 3 घंटे में बारिश का अनुमान लगाया है। इन जिन जिलों में बारिश हो सकती है उसमें पूर्वी सिंहभूम, गिरिडीह, गुमला और बोकारो शामिल हैं। इन जिलों में वज्रपात का भी अनुमान है। मौसम विभाग ने बताया है कि इस दौरान कई इलाकों में गर्जन वज्रपात होने की संभावना है। मौसम विभाग ने लोगों को सतर्कता बरतने की नसीहत दी है और सुरक्षित स्थानों पर रहने की सलाह दी है। झारखंड के दक्षिणी और तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ वर्षा, वज्रपात और ओलावृष्टि की भी आशंका है। इस दौरान तेज हवाएं भी चल सकती हैं, जिसकी रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रहने की संभावना है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।